प्रेम से बोलो, जय श्री कृष्णा। आज मैं जो आपके सामने कहानी लेकर आई हूँ, वो एक ऐसी सच्ची कहानी है हमारे लड्डू गोपाल जी की, जिसको सुनकर आपके मन में एक प्यारा सा एक एहसास जगता है कि ऐसा भी हो सकता है। राम राम, नमस्कार, मैं Mahak story लेकर आई हूँ आपके सामने कोलकाता की सच्ची घटना, जहाँ पर एक लड़की होती है नीतू, जो कि अभी आठवीं दसवीं कक्षा में ही पढ़ती रहती है। और अब तक तो नॉर्मल समय चल रहा था, लेकिन हमारे देश में एक जो समय आया था, देश क्या विश्व में ही कोविड का समय आया था, जिस समय सभी बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई करने के लिए मोबाइल दिए गए। एक दिन उसके सामने ऐसे ही लड्डू गोपाल जी की सेवा की एक वीडियो आ जाती है, जिसको वो बड़ी प्यार से और गौर से देखती है। उसको देखते हुए ही उसके मन में एक एहसास होता है और वो भी ठान लेती है कि मुझे भी कान्हा जी की भक्ति करनी है। फिर वो अपनी मम्मी को बोलती है, लेकिन उसकी मम्मी बोलती है कि बेटा, ये जो कान्हा जी की, लड्डू गोपाल जी की सेवा होती है, बहुत ही मेहनत के साथ होती है, इसमें बहुत समय देना पड़ता है और अगर तुम सेवा में लगे तो तुम अपनी पढ़ाई नहीं कर पाओगे। लेकिन उस बच्ची ने तो मन में ठान ही लिया था। वो हर रोज अपनी मम्मी से बात कहती थी और हर रोज कान्हा जी की वीडियोस देखती थी। एक दिन वो यही बात अपनी फ्रेंड से शेयर करती है स्कूल में कि मुझे कान्हा जी की सेवा करने का बहुत मन होता है, लेकिन जो मेरी मम्मी है वो अभी ये कहती हैं कि इसके लिए बहुत ज़्यादा समय चाहिए और तुम्हारी पढ़ाई पर फर्क पड़ेगा। वो कहती है, जो उसकी फ्रेंड होती है, कि कोई बात नहीं, तुम आंटी जी से कहते रहो, कभी तो वो तुम्हारी सुनेंगी। तो वो अपनी बात को लगातार अपनी मम्मी से हर रोज कहती है। मम्मी भी उसकी बात को सुनकर ऐसे ही टाल देती है। लेकिन एक दिन वो समय आता है, क्योंकि वो जो बच्ची थी उसमें मन में ठान लिया था कि मुझे कान्हा जी की सेवा करनी है। तभी उनके सर होते हैं, वो कहते हैं कि बेटा, पड़ोस में ही कान्हा जी का, लड्डू गोपाल जी का एक फैंसी ड्रेस जो कंपटीशन होता है, वहां पर एक कंपटीशन होगा, देखा जाएगा कि कौन अपने कान्हा जी को सबसे ज्यादा सुंदर सजा कर लाता है। क्या तुम्हें उस कंपटीशन को देखना है? वो लड़की बहुत एक्साइटेड हो जाती है और बहुत खुश हो जाती है, जो नीतू नाम की लड़की होती है। वो कहती है हाँ सर, मुझे देखना है। और वो शाम को उस मंदिर में जब ये चीज कंपटीशन होता है तो वो वहां पर जाती है और वहां पर जब जाती है तो वो कंपटीशन को देखती है और वहां पर एक से एक सुंदर छोटे बड़े बहुत प्यारे प्यारे लड्डू गोपाल आते हैं, जो कि बहुत ही सुंदर सुंदर पोशाक पहने हुए थे। सारा जो उनका श्रृंगार होता है वो सबसे सुसज्जित थे। उनको देखकर मानो ऐसा लग रहा था कि जैसे हम वृंदावन में आ गए हों। उस लड़की लड़की की जो भावना है वो बहुत ज्यादा, बहुत वो खुश थी। अंदर ही अंदर वो सोच रही थी कि मुझे भी कान्हा जी को अपने पास रखना है, मुझे कान्हा जी की सेवा करनी है। फिर वो वहां से चले जाते हैं और फिर दूसरे दिन उनके सर बताते हैं कि आज जो मंदिर है वहीं पर कान्हा जी का एक और कंपटीशन है, जिसमें कुछ सवालों के जवाब दिए जाएंगे जिनसे उनको गिफ्ट मिलेगा। तो वो लड़की फिर से वहां चली जाती है, लेकिन उस लड़की ने तो कोई कंपटीशन में हिस्सा ही नहीं लिया था। तो जितनी भी लेडीज वहां पर हिस्सा लेने के लिए लोग वहां पर आए थे, जो भावार्थी थे, जो भाव रखते थे कान्हा जी में, भक्त थे, उनसे पूछा गया, कई सारे सवाल उनसे किए गए। तो जो जज साहब थे वहां पर, जो जज करने के लिए बैठे थे, उन लोग, उन्होंने बार बार जैसे पूछते थे तो उनको कोई संतुष्टि भरा जवाब नहीं मिल रहा था कि कान्हा जी की भक्ति किस तरीके से करनी चाहिए और क्या क्या इनकी सेवाएँ होती हैं। तभी फिर जब कंपटीशन खत्म हो जाता है तो वो जो जज साहब हैं वो कहते हैं कि और कोई अगर जवाब देना चाहे तो दे सकता है। तो वो जो बच्ची थी नीतू, वो भी वहाँ पर बैठी थी तो वो हाथ उठाती है और कहती है कि कि गुरुजी मुझे देना है जवाब। तो जैसे ही वो बोलना शुरू करती है तो उसको एहसास होता है कि मानो कान्हा जी ही उसकी जिह्वा पर वास कर रहे हैं और सारे जवाब सिर्फ़ और सिर्फ़ कान्हा जी ही दे रहे हैं और वो कंपटीशन को जीत जाती है, जबकि उस लड़की ने कोई कंपटीशन में हिस्सा नहीं लिया था। और जब उसको प्राइज मिलता है तो उसमें उसको बहुत ही बड़े प्यारे लड्डू गोपाल जी मिलते हैं और जो सेकंड नंबर पर आता है उसको उससे छोटे लड्डू गोपाल जी मिलते हैं और जो थर्ड नंबर पर आता है उसको उसको उससे भी छोटे लड्डू गोपाल जी मिलते हैं। तो इस बच्ची की जो भावना थी लड्डू गोपाल जी में, वो पूरी हो जाती है। यहाँ पर यहाँ पर हमें पता लगता है कि अगर हम सच्ची श्रद्धा भगवान में रखते हैं तो हमें कहीं ना कहीं कर हमारे लिए कोई ना कोई रास्ता निकल आ जाता है। और वो लड़की आज भी कान्हा जी की बहुत अच्छे तरीके से सेवा करती है और वो पढ़ाई में भी बहुत अच्छी है। तो ये कहानी हमें मिली थी कोलकाता से। कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में और देखते रहिए तब तक भगवान भक्ति। ये मेरा चैनल है जिस पे मैं ऐसी ही वीडियोस डालती हूँ और इन कहानियों को लाने का सिर्फ़ मेरा एक ही उद्देश्य रहता है कि हम कहीं ना कहीं भगवान के रूप का प्रचार करें और अपने मन में अगर हम मुँह से एक बार भी राधे राधे जय श्री कृष्णा बोलते हैं तो हमारा जीवन तिर जाता है। तो बस मेरा यही भाव होता है इन वीडियोस को लाने का। और कैसी आपको वीडियोस लगती है, अगर अच्छी लगती है तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि हमारा चैनल थोड़ा ग्रो कर पाए। देखते रहिए तब तक भगवान भक्ति। प्रेम से बोलो, राधे राधे।